Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to the channel The Investrology. So guys, it's been long time जिसपे हमने वीडियो नहीं डाली है एंड लेट्स सी कि मार्केट का ओवरव्यू बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है। हम लोगों ने बहुत ज़्यादा डाउनफॉल एक्सपेक्ट कर लिया है। सो अब यहाँ पर टर्न अराउंड क्या हो सकता है, किस तरीके से मार्केट में आने वाले टाइम पे प्लानिंग करनी है, तो सारी डिस्कशन करते हैं आज की इस वीडियो के अंदर। सो, हम ट्राई करेंगे कि इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखें हर दिन एंड हर दिन आप लोगों को बताएं कि मार्केट की एनालिसिस क्या हो सकती है नेक्स्ट डे के लिए और कौन से स्टॉक्स पे आप ट्रेड कर सकते हो। TELEGRAM चैनल हम लोग अपना दोबारा रीएक्टिवेट कर रहे हैं द इन्वेस्ट्रोलॉजी के नाम वाला। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके वहाँ पर हमें चेकआउट कर सकते हैं। तो एक बार चलते हैं अपने ट्रेडिंग टर्मिनल की तरफ और वहाँ पर देखते हैं कि कल की मार्केट में हम किस तरीके से ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ बना सकते हैं। चलते हैं। तो गाइस, हम लोग अपने ट्रेडिंग टर्मिनल पे आ चुके हैं। सबसे पहले निफ्टी के चार्ट को स्टडी करते हैं। सो निफ्टी के चार्ट पे हम लोग अभी रिसेंटली एक अच्छे सपोर्ट पे हैं और लगातार हम लोग दो वीक से एक अच्छा खासा डाउनफॉल एक्सपेक्ट कर रहे हैं निफ्टी के अंदर, जो हम लोगों को देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट 18,100 से 17,400 तक भी मार्केट गिर चुकी है। अब यहाँ पर बाउंस तो डेफिनेटली कर सकता है बिकॉज एक बहुत अच्छे सपोर्ट लेवल पे ये खड़ी हुई है, बट क्या ये बाउंस सस्टेन कर सकता है, वो चीज़ हमें चेक करनी है। तो एक बार चलते हैं वीकली टाइम फ्रेम के अंदर। सो ना वीकली टाइम फ्रेम अगर आप चेक कर सकते हो यहाँ पे, so exactly double bottom type of scenario create कर रहा है। बट अगर हम लोग आरएसआई को चेक करें तो आरएसआई 50 के नीचे जाना स्टार्ट कर दिया है। अगर आप आरएसआई को अच्छे से स्टडी करोगे तो आप देखोगे on a weekly time frame क्या होता था कि जब भी एक बार आरएसआई 50 को नीचे की तरफ तोड़ता था और मार्केट अगर नीचे जाना स्टार्ट करती थी तो फर्स्ट टाइम तो अगर वो ब्रेक करता था तो एक मोमेंटम के साथ आरएसआई ऊपर चली जाती थी पुल बैक देने के लिए। एंड आफ्टर दैट अगर वो आरएसआई 50 को ब्रेक करती है तो हम लोग मार्केट पे एक डाउनफॉल अच्छी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग अभी हम देख रहे हैं कि इसने सेकेंड टाइम इसे ब्रेक करा है एंड डेफिनेटली मार्केट अब थोड़ी बहुत नीचे जा सकती है। बट हमें ट्रेड कब करना है, क्योंकि कल मंडे है, कल मंडे को मार्केट पे एक वॉलेटाइल सेशन रह सकता है बिकॉज अभी फ्राइडे को यूएस मार्केट ऑलमोस्ट 400 पॉइंट्स डाउन गई है, तो हमारी मार्केट भी एक गैप डाउन ओपनिंग के चांसेस हैं। तो यहाँ पर दो सिनेरियो जिस पे हम वर्क कर सकते हैं। Let me open a 15 minutes time frame for you. Okay, so on a 15 minutes time frame आप चेक कर सकते हैं कि जो एक बहुत अच्छा सपोर्ट है, जो एग्जैक्टली ऑन अ डेली और वीकली टाइम फ्रेम सपोर्ट ले रहा है, वहां पर इसने पॉज ले रखा है, वहां पे एक सस्टेन कर रहा है, वहां पर एक रेंज बाउंड सेशन या एक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन हम इसे कह सकते हैं, यहाँ पर पैटर्न फॉर्म कर रहा है। सो, यहाँ पर कल दो सिनेरियो बन सकते हैं, एक या तो कल मार्केट इसी लेवल पे खुले या एक गैप अप खुले, ये एक सिनेरियो है। एंड सेकंड सिनेरियो है कि अब मार्केट एक गैप डाउन खुले। ये बात आपको याद रखनी है कि after a very long time आप देख सकते हैं कि more than it's been more than 7 days जब से मार्केट रेगुलर फॉल कर रही है। तो यहाँ पर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सपोर्ट से एक बाउंस जरूर आना चाहिए, जिसके बाद मार्केट अगर गिरना चाहे तो गिर सकती है।
ठीक है, और वो बाउंस डेफिनेटली आ सकता है कल या परसों के ट्रेडिंग सेशन के अंदर। तो यहाँ पर दो सिनेरियो क्या है कि लेट्स से कि कल मार्केट एक गैप डाउन ओपनिंग होती है और गैप डाउन ओपनिंग में हम लोग देखते हैं कि ये पर्टिकुलर रेंज जो कि 17,400 है वो ब्रेक हो जाती है, गैप डाउन पे ही वो लेवल ब्रेक हो जाता है, 60-70 पॉइंट्स नीचे खुलता है एंड वो ब्रेक होता है। हम लोग 15 मिनट का वेट करेंगे, 15 मिनट में हम लोग देखेंगे क्या कोई एक रिवर्सल कैंडल हम लोगों को देखने को मिल रही है या मार्केट सर 9:15 से 9:30 तक अगर मार्केट नीचे जा रही है तो उसके बाद क्या वो एक रिवर्सल साइन देख रही है। अगर वो चीज़ पॉसिबिलिटी आती है तो हम एक बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के वहां पर बाय कर सकते हैं, because after a very huge gap down जितने लोगों ने भी यहाँ पर कई शॉर्ट्स पोजीशन बनाई होंगी वो लोग डेफिनेटली अपनी पोजीशन को एग्जिट करना स्टार्ट करेंगे। मेजर सेल पोजीशंस इन ब्रेकडाउन के नीचे ही बनना स्टार्ट होंगी एंड जब वो ऊपर जाएगा और उनके सेल ट्रिगर्स होंगे जो उन्होंने स्टॉप लॉसेस पुट करे हैं, वहां पर एक शॉर्ट कवरिंग के थ्रू हम लोग मार्केट को ऊपर जाते हुए देख सकते हैं। बट ये तभी होगा जब मार्केट एक gap down, huge gap down खुलती है। दूसरा सिनेरियो है कि अगर मार्केट इसी लेवल पे खुलती है या मार्केट हल्का सा ऊपर खुल के ऊपर जा रही है, दोनों सिनेरियो में अगर मार्केट इस लेवल पे खुलती है या ऊपर खुलती है और ऊपर जा रही होती है तो हमें सिंपल वेट करना है। यहाँ पर मैं आप लोगों को लेवल दिखा देता हूँ, एक ये लेवल है एंड एक ये पर्टिकुलर लेवल है, ठीक है। यहां से मार्केट अगर ऊपर जाना स्टार्ट करती है तो ये कुछ लेवल्स हैं जहां पे मार्केट को एक रेजिस्टेंस मिल सकता है निफ्टी को, एंड यहाँ पे हम लोग अपनी एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी को आ, लेकर चल सकते हैं कि अगर मार्केट यहाँ से एक रिवर्सल साइन देती है, क्योंकि मार्केट अगर इसी लेवल पे खुलती है और ऊपर जाती है तो वहां पर हम लोगों को एक पॉज का टाइम मिल जाएगा। जितने टाइम मार्केट निफ्टी यहाँ पर अपने आप को सस्टेन करेगी एग्जैक्टली अपने सपोर्ट लेवल पे, उतना आसानी से अगर उसे वो बाद में ब्रेक करती है तो एक अच्छे लेवल्स हमें देखने को ऑन लोअर साइड मिल सकते हैं। बट अगर मार्केट एक दो दिन यहाँ पॉज करके ऊपर ऊपर बढ़ने की कोशिश कर रही है तो हम लोग एक बाय साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं जब तक मार्केट एक दोबारा रिवर्सल साइन नहीं दिखाती है, बिकॉज जब वो दोबारा रिवर्सल साइन आएगा तब लोग, तब हम लोग पुल बैक के थ्रू एक शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं जिसपे मेजर लेवल्स भी ब्रेक हो जाएंगे। एक बार स्टडी करते हैं बैंक निफ्टी को। तो बैंक निफ्टी के अंदर भी एक सेम टाइप ऑफ सिनेरियो ही हमें देखने को मिल रहा है कि आरएसआई ने ब्रेक कर दिया दिस पर्टिकुलर 50 के लेवल को एंड उसके नीचे जाना स्टार्ट कर दिया है ट्रेड करना, एंड ये भी अपने अच्छे खासे सपोर्ट लेवल पे, जिस लेवल से एक ब्रेकआउट दिया था उसी लेवल पे आके अभी ये सस्टेन कर चुकी है। अभी रिसेंटली इसने 39,500 के लेवल को ही टेस्ट करा है and not sorry 500, it's around 600 के लेवल को टेस्ट करा है। एंड आई पर्सनली थिंक कि इसके नीचे अगर अब ये जाना स्टार्ट करता है तो मार्केट एक अच्छा खासा टर्न अराउंड ले सकती है। एक बार इसका 2 आवर्स का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं and let me show you. So 2 hours के टाइम फ्रेम पे आप चेक कर सकते हो एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग के साथ एक लोअर लो लोअर हाई की पैटर्न फॉर्मेशन हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिली है एंड इसी लेवल पे रेजिस्टेंस लेके जो पहले इसके लिए सपोर्ट का काम करता था एक अच्छा ब्रेकडाउन देखने को मिला। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं इसने एक इंडिसाइसिव कैंडल बनाई है एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि पहले भी ये बन चुकी है एंड बनने के बाद मार्केट ऊपर जाती है बट एक बार और नीचे आती है just to trigger those stop losses जो वो यहाँ पर लगे हुए होते हैं। अगर पर्टिकुलर कल हम लोग देखते हैं कि कोई भी गैप डाउन नहीं आता है और बैंक निफ्टी इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर निकलना चालू हो जाती है at this level, which level is this, almost forty thousand, just give me a second, yes, forty thousand sixty five, forty thousand sixty five के ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलना स्टार्ट हो जाती है then it's a clear indication कि हम लोग वहां पर एक बाय सिग्नल लेकर चल सकते हैं जो कि ऑलमोस्ट हम लोगों को 200 से 250 पॉइंट्स की रैली बहुत इजीली दे सकता है। सो बैंक निफ्टी को आप चेक करिएगा, अगर इसके ऊपर गैप अप खुलता है, सस्टेन करता है five to ten minutes we can buy. अगर इसी लेवल पे खुलता है और ऊपर जाता है we can buy, but on a gap down, अगर गैप डाउन होता है और वहां से एक रिवर्सल आता है तब भी हम लोग बाय कर सकते हैं। शॉर्ट हम तभी करेंगे जब तक बैंक निफ्टी या निफ्टी अपने ऊपर जाने के लेवल के बाद रेजिस्टेंस पे एक हर्डल फेस नहीं करता, ठीक है। सो अब बात कर लेते हैं हम कुछ स्टॉक्स की। Our first stock is PEL, Piramal Enterprises. Let me open this chart. So अब यहाँ पर चेक कर सकते हैं after a very good fall, एक कंटिन्यूअस फॉल हम लोग पिरामल की तरफ से देखे जा रहे हैं and lower low lower high formation pull back बहुत अच्छे से देता है ना, आफ्टर दैट एक ब्रेकडाउन बहुत अच्छा आता है। सो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि after a very good fall एक रेंज के अंदर ये डेवलप हो चुका है and it's creating a bearish flag and pole pattern. Right now it's trading at 794। तो अगर ये 786 का लेवल ब्रेक करता है कल के ट्रेडिंग सेशन पे तो डेफिनेटली हम लोगों को एक अच्छे लेवल देखने को मिल सकते हैं। एंड आफ्टर दैट यस, ये एक पुल बैक जरूर दे सकता है, बट अल्टीमेट टारगेट हम लोग इसका सेवन हंड्रेड रुपीज, सेवन फिफ्टी के आसपास तक का भी टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो मेक श्योर अगर ये 786 का लेवल ब्रेक करता है तो हम लोगों को एक अच्छी सेलिंग अपॉर्चुनिटी ये पर्टिकुलर स्टॉक दिखा सकता है। और second last stock is Doctor Reddy's. Doctor Reddy's में बाय करने की सलाह दे रहा हूँ because as you can see it here कि ये एक पर्टिकुलर लेवल है जिस लेवल के ऊपर प्राइस अभी तक जा नहीं पा रहा। एक बार ये डेफिनेटली इसने क्लोजिंग दी थी but after that in many decisive candles के साथ प्राइस नीचे आया, but right now it created a very good flag and pole pattern. अब इस लेवल के ऊपर ये ब्रेकआउट देने की दोबारा कोशिश कर रहा है and R S I is also positive. अगर ये थोड़ा सा और ऊपर जाना स्टार्ट करता है ना, आर एस आई 62 के ऊपर चले जाता है तो वहां पर हम लोगों को एक अच्छा बाइंग सिग्नल मिल सकता है। So let me open a 1 hour time frame for you. और 1 आवर टाइम फ्रेम पे हम लोग इसे कब बाय कर सकते हैं? अभी right now it's trading at 4491, हम लोग बाय कर सकते हैं 450507 के ऊपर अगर एक कैंडल सस्टेन करती है, for a target of 4580 to 4590 rupees का, जो पर्टिकुलर डॉक्टर रेड्डीज का स्टॉक हमें दिखा सकता है। और last stock is Eicher Motors.
सो आयशा मोटर्स पे भी मैं <clears throat> सेल की ही सलाह दूंगा। As you can see it कि बहुत अच्छा lower lows and lower highs का फॉर्मेशन है। अभी यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक राइजिंग वेज पैटर्न पे ये पर्टिकुलर स्टॉक ट्रेड कर रहा है एंड अगर ये इस लेवल का ब्रेकडाउन देता है तो एक अच्छे टारगेट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। अभी ये पॉज करने की कोशिश करेगा, आई डोंट थिंक ये कल के कल ब्रेक कर देगा। इट विल ट्राई कि ये यहाँ पर खुलेगा बट एक रिकवरी दोबारा आना चालू होगी, तो हम लोग इसे कल वॉच करते रहेंगे। कोई भी इंट्राडे मूवमेंट में हम लोगों को लगेगा कि क्लियर शॉर्ट पोजीशन ये बन सकता है तो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे सजेस्ट कर दिया जाएगा, other than with two stock जो भी हम लोगों ने आपको बताया। सो निफ्टी बैंक निफ्टी में जो भी सिनेरियो क्रिएट होता है दो तीन में से जो हमने आपको बताया, जैसे कोई भी इंप्लीमेंट होता है नाइन थर्टी के around, we will update you on Telegram at that time और वहां पर आप लोग ट्रेड्स ले सकते हैं। सो मेक श्योर आप वहां ज्वाइन रहना और एक्टिव रहना। So that's it for today guys, I hope आपको वीडियो पसंद आई है। Make sure to like, subscribe to our channel and हम लोग मिलते हैं कल टेलीग्राम चैनल पे live and I will try my best कि मैं कल लाइव भी आ पाऊँ यूट्यूब पे, जिसके थ्रू आपको जो भी मार्केट के अंदर स्टॉक्स रिलेटेड डाउट्स आते रहते होंगे वो मैं सारे के सारे उस समय क्लियर कर दूंगा। So have a good day guys, bye bye.